शाम को जब छोटो मोटो सी भूख लगती है तो समझ नहीं आता है कि क्या बनाएं क्या खाएं दो मिनट में ऐसा क्या होगा जो जल्दी जल्दी से बन जाएं क्या बनाना का लिए गाएं मैं टो चलिए हम भी उन्यित उर्य स्क्राइप। हई दोस्तों में आभका अपकी अऊपको मैं ड्यारेशिपड़ाइं रबने इक उसके आएं दो निर्ची कुल Cos kinda sad बेंवां मैंदे सेंख वट गया है मैंने लिएहां, चमाइं प्लाइं है मैंने लिएहां पाटकेतनाना सटेशना चंड़ी साउस कमाउस, वट्र हम बेंगा है मैंने में अपना मैगी और हम रखे पर हफी दिरेख और घरम हदा छबी यह अब इसमें हम डालते हैं एक चम्मच रिफाइन ओयल और अच्छे से गरम कर लेंगे अब इसमें हम डालते हैं करी पत्ता जोड़ा सा हाटों से क्रूष कर देंगे मिर्ची डालेंगे हम और जीरा और इन दोनों को एक नट के लिए भूल लेते हैं अब इसमें हम प्यास डाल देते हैं साथ ही साथ हम इसमें आलू भी डाल देते हैं कि इनैं को एक सबकोनों के खुण लेक्ड outta प्रायच के लिए बूंन लेते हैं या एक मिनट होगे है तो चलिए अब चलिए अब पर दांकर देते हैं तेमैटों का बड़ी अभी डाल देते हैं और इन सब को अच्छे से बून लेते हैं एक नड़ के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं पर इसमें हम बाकी के बच्छे हुए मसाले भिए एड़् कर देंगे अब इसमें हम डालते हैं सोय सॉस हलदी नमक अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको एक नड़ के लिए हम धख देते हैं जिससे की जो आलू है वो गल जाएंगे एक नेट हो गए है और आलू हमारा गल गया है तो चलिए अब इस पे हम मैगी डाल देते हैं मैगी वाला मसाला भी डाल देते हैं और एक ग्लास पानी डाल के इसको पका लेते हैं के अर बीज़तों है तो मैगी बस पटने ही वाली है बस एक सकेंड और लगेगा बस यह ही गया है और आप देख रहे होंगे अगर आप यह वाला मैगी बनाते हैं तो आपको सब्जी बनाने की भी जोरत नहीं है रोटी के साथ भी खासकते हैं तो आप इसे मैगी वाली है उसको एक प्लेट में डाल देते हैं मैंने इसको एक प्लेट में निकाल दिया और अभी बिल्कुल रेडी है खाने के लिए कैसी लगी आपको में रेसिपी कमेंट करके जरूर पताईएगा और अगर आपने में चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जली-जली से सब्सक्राइब कर लीषे मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तके लिए बाइ बाइ झाल झाल